दर्देश के पूर्व उपप्रधान मंत्री और जननायक चोधरी देविलाल के पुर्णती थी पर दिल्य से संघर्ष स्थल पर विशेश श्रधांजली सभाक आयोजन किया गया सरान कई वरिष्ट नेताओं ने चोधरी देविलाल को याद करते वे उने श्रधांजली देश मौके पार इनेलो सुप्रीम उपी चोटाला ने भी चोधरी देविलाल को श्रधांजली दी साथी जेजेबी के राष्व धक्ष अज़री देविलाल के आदर्शो पर चलने की सलाह दी पूरा पूरा परिवार वहां पर मौझूद था इस इस सभा का आई उजल क्या गया था आप र मर्याडा के पूर मुक्ण मफी और चौती देविलाल के बेटे उंटितार शौटाला भी पहुझे 21 वी कुनित थी पर हम सब को उनके जीवन से प्रेड़ना ही नहीं सीखना जी इकिस परकार से त्याग गुत पश्या उनने देश भर में सिखाई और किस तरीके से राजनितिक परिवर्तन लाकर कैसे अवसर शाही को गाउं की धरातल पर उतार कर जनता दर्बार लगाने का काम किया था मैं यह मानता हूं कि अपने आप में जन्नेक्स परकिय चोधरी देविला प्रेड़ना है प्रतियक नागरिक के लिए चाहें उनके उठाएवे कदमों को आद दुनिया भर में बढ़ापा पेंशन हो मेटरनेटी लीव हो जच्चा बच्चा योजना या आज काम के बदले अनाज को मनरेगा के तौर पर हम देखते हैं अपनाया जा रहा है और अपने आप में उनका जीवन केवल जीवन नहीं एक संसता के तौर पे हमारे पीडियो को सिखाने है चोद्रीं देख्लाल जी की 21 पुन्यदिति है है फ़र पुन्यदिति पर उन्हें सरदा के सुमन अर्पित करने के लिए पूरे देश के लोग यहां पे एकत्रीत होते हैं आज हम भी उन्हें सरदास मुनार्पित करने के लिए आए हैं। उनके दिखाए विरस्ते पर चल करके मिरंतर आज देश के अनेक सरकारे काम कर रही है। और जो काम उन्होंने किये आज देख रहे हैं आप कि उसके प्रिणाम आपके सामने हैं। निरंतर वो से वाएं आगे बढ़ रही है। चोईश साब हम सब के प्रोणा सोड़ते हैं। हमने तो चोधरी देविलाल के परिवार में जनम लिया। लेकिन चोधरी देविलाल जी से दुनिया के लोगों ने सीखने का काम किया। उन्होंने इस देश की राजनिती को कई बार बदलने का काम किया। ब लोग जल्दी ऐसे लोगों की नियत को बाप गए और उन लोगों को सबक भी सिखाया। आज भी कुछ लोग चोधरी देविलाल के नाम पर राजनितिक रोटियां सेकने के प्रियास में हैं। उन्हें भी सबक मिलेगा। आपने देखा नहीं कैसे फोटों खिचाने के ऐसे लोगों को भी लोग सबक शिखाएंगे। चुटाला साम ने अपने साप सब्दों में एक बात कही थी कि चोधरी देविलाल तो कमेरे के पक्ष दर्धे। लुटे दे को हमेशा उन्होंने लुटे दों से देश को बचाने का काम था।